जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? आज की अमावस बहुत बड़ी अमावस में गिनी जाती है। सबसे बड़े नवरात्रों से पहले आने वाली ये अमावस आपके घर के पितरों के लिए विशेष करके प्रभावशाली होती है। हमारी कुंडली में पितृ दोष हो, कुल दोष हो, वंश दोष हो, तो ये अमावस उन सब का बहुत सरल और सटीक उपाय करने का एक अद्भुत सिद्धकारी योग होती है। आज की अमावस चूंकि नवरात्रों से पहले ये अमावस आती है, तो इस अमावस को किया गया बहुत छोटा सा कृत कार्य हमारे जीवन को परिवर्तित कर देता है और आने वाले नौ दिन में हम जो देवी की पूजा करते हैं उसे सिद्ध करने का कार्य कर देता है। आज की अमावस की रात्रि अगर आप अपने घर के अंदर दबा के रख देते हैं एक वस्तु, तो आपके घर में सुख, समृद्धि और शांति हमेशा बनी रहती है। और साथ ही साथ में नवरात्रों में की गई पूजा आपकी हंड्रेड नहीं लाख टका सिद्ध होती ही होती है। आज की अमावस एक और कारण से भी बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होती है। जब हम नवरात्रि का पूजन बैठाते हैं, जब हम नवरात्रि की पूजा करते हैं, तो माँ के विभिन्न रूपों की पूजा की जाती है, माँ के अलग-अलग शक्तियों की पूजा की जाती है। माँ की एक सबसे बड़ी जो सिद्धि, जो शक्ति है, वो है दस महाविद्या। दस महाविद्याओं को जागृत करने के लिए, उनको बल देने के लिए आज की रात्रि बहुत महत्वपूर्ण होती है। क्या चीज़ों का ध्यान आज के दिन हमें रखना चाहिए और क्या चीज़ें आज के दिन हमें ज़रूर अपने घर में कर लेनी चाहिए, ये आपकी सारथी आज आपको बताने आपके समक्ष आई है। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ, पर आपकी सारथी हूँ, इसलिए कोई बिना चूक करे आज आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी देने चली आई हूँ। पहली बात, चूंकि कल से नवरात्रे चालू हो रहे हैं, इसलिए आज आप अपने घर की सफाई बहुत अच्छी से करेंगे। आप अपने घर में आज लोबान का धुआं जरूर देंगे, धूरी जरूर देंगे। आज आप अपने घर के अंदर कपूर के तेल के पोछे लगाएंगे या कपूर के पोछे जरूर लगाएंगे। आज आप अपने घर के मंदिर को अच्छे से स्वच्छता से साफ करेंगे और तत्पश्चात आप अपने मंदिर के अंदर गंगा जल एक लोटे में भरकर जरूर रख देंगे। आज के दिन आप अपने घर में अग्नि ज़रूर प्रज्वलित करेंगे और उस अग्नि में पांच लौंग डालकर आप अपने घर के मुख्य द्वार पे रख देंगे ताकि आपके घर की बड़ी से बड़ी नकारात्मक शक्ति आपके घर से चली जाए। और कल जब माता रानी प्रवेश करें तो आपके घर का वातावरण और आपके घर की सकारात्मक ऊर्जा बढ़ी हुई हो। चलिए, चूंकि ये बहुत बड़ी अमावस है और इस अमावस पे पितरों के लिए विशेष कार्य किया जाता है, तो आज अगर आप कर सकते हैं तो ब्राह्मण को खीर ज़रूर खिला दीजिएगा। अगर आप कर सकते हैं तो आज के दिन किसी को आप अन्नदान ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए, जाने से पहले बता देती हूँ कि आज की रात्रि आपको एक विशेष उपाय क्या करना है। आपको एक लाल कपड़ा लेना है, उस लाल कपड़े के अंदर आपको एक सिक्का रखना है और उस सिक्के के ऊपर आपको एक मंत्र लिखना है जो कि आप लिखेंगे लाल सिंदूर से। अगर आपके पास कामाख्या सिंदूर है तो आप उससे भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप लाल सिंदूर से लिखेंगे। मंत्र है एम। जी हाँ, बहुत सिद्धकारी मंत्र है। आप ये लिखकर उसे एक लाल कपड़े में बांधकर अपने पूजा घर में रख देंगे तो देखिएगा आपके जीवन में बरकत आने लगेगी और साथ ही साथ में आपके नवरात्रे सिद्धकारी साबित होंगे। आने वाले नवरात्रे आप सबके लिए शुभ हों और आज की अमावस आपके पितरों का आशीर्वाद आपके लिए लेकर आए। बस इसी मनोकामना के साथ आज के लिए मैं इजाज़त चाहती हूँ। फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी। सुनिए, अपने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ख्याल रखना अपना। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। जैसे कि आप जानते हैं, नवरात्रि, दशहरा और आने वाली दिवाली, ये वो पर्व होते हैं जब विशेष सामग्रियों का सिद्धिकरण किया जाता है, विशेष औषधियों को सिद्ध किया जाता है, विशेष वनस्पतियों को सिद्ध किया जाता है, यंत्र और तंत्र में यूज आने वाली विशेष सामग्रियां इस समय सिद्ध होती हैं, अभिमंत्रित होती हैं। तो आपको भी अपने जीवन को बदलने के लिए या घरेलू कुछ भी उपाय करने के लिए किसी भी तरह की सामग्री की अगर आवश्यकता है तो आप हमारे यहाँ पर संपर्क करके अभिमंत्रित की हुई, शुद्धिकरण से अभिमंत्रित करी हुई चीज़ें प्राप्त कर सकते हैं। इन चीज़ों की प्राप्ति के लिए आप दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो आप अपने नाम से, अपने ही गोत्र से ये चीज़ें सिद्ध करवाकर हमारे यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। जो लोग खुद नहीं कर पाते हैं उपाय, जिनके घर में प्रतिबंध होते हैं, वो हमारे यहाँ कॉल करके इस समय पर चीज़ों का ऑर्डर्स बुक करा सकते हैं। तो आपके नाम से, आपके गोत्र से हमारे यहाँ पर ये सारी सामग्रियाँ सिद्ध करी जाएंगी, विशेष तरीके से, विशेष प्रकार से सिद्ध करी जाएंगे, जिसे मैं अपने निरीक्षण में सिद्ध करवाती हूँ और मेरे जितने भी ब्राह्मण हैं वो उनको अपनी पूरी शक्तियों के साथ सिद्ध करते हैं। तो आपको ये सारी सिद्ध करी हुई सामग्रियाँ आपके घर पर उपलब्ध हो सकती हैं। तो आपको अगर ऐसा कुछ भी चाहिए आप हमारे यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं और आप मंगवा सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।